हाई फैमली कैसे आप सब आई होब सब ठीक होगे आप सभी का वेलकम अपने भाई के चैनल पे मैं हूँ आपका दोस्त और होस्त भी हां शर्मा दोस्तों आज का जो टोपिक है वह बहुत ही ज्यादा इंट्रेस्टिंग है बिकॉज आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि प दोस्तों आप सब ये तो पता होगा कि हमारी बोडी 60-70% पानी से बनी है और ये जो पानी है ये हमारी यह जो थिंकिंग है वो गलत है विकॉज दोस्तों जब तक हम लोगों को यह मालूम नहीं होगा कि हमें गव और कितना पानी पीना है तो यह हमें नुक्सान पहुचा सकता है दोस्तों अगर आप कितनी भी हैल्थी डाइट ले लो अगर आप पानी गल तरीके से पीते हो तो उसका फाइदा नहीं होगा उसका नुक्सान होगा और आगे चलकर हमें बहुत से दिक्कतों को फेस करना पड़ता है जैसे डाइजेशन में गड़ बड़ी लेजीनेस किट्नी स्टोन लीवर वीक होना और इम्मुनिटी का वीक होना मतलब दोस्तों कहूं तो यह हमारी और तो और एल्ठ पर असर डालता है अगर हम इसे गल तरीकेveep किते हैं तो अगर बॉडी में पानिकी काम होगी तो हमारे ओर्गन अच्छे से काम नहीं करेंगे और और अच्छे से औन来 करेंगे तो हमें बीमारियों को साबना करना पड़ेगा पिद्सी से बात सो वीडियो को ज़्यादा ज़्यादा शेयर करना उनके साथ जिनके आप केयर करते हो चलिए जानते हैं दोस्तो आप सभी को यह तो पता चल गया होगा कि हमारी बोड़ी 70% पानी से बने हुई है और पानी हमारे और और गन्स के लिए कितना जरूरी है दोस्तों आप सभी की जानकारी के लिए बता दूँ हमारी जो body है वो बहुत ही smart है smartphone से भी ज़द स्मार्त विकोज जब हमारी body के अंदर कोई दिक्कत या कुछ बीमारी होने लगती है तो इससे पहले हमारी body हमें alert करना start कर देती है लेकिन हम थोड़े नादान होते हैं कि उस अलर्टनेस को समझ नहीं पाते हैं दोस्तों ऐसे ही जब हमारी बोड़ी के अंदर पानी की कमी होती है तो सबसे पहले हमारे यूरीन का कलर पीला पढ़ने लगता है डाइजेशन भी कमजोर होने लगता है और हमारी जो स्कीन है वो डल होने लगती है और हमारे जो होट हैं वे सूखने लगते हैं अगर हम लगातार इन दिक्कतों को इग्नोर करते रहते हैं तो आगे चलकर हमें बहुत ज़्यादा दिक्कतों का सावना करना पड़ सकता है अब बात करते हैं में दिन बर में कितना पानी पीना चाहिए और कैसे पीना चाहिए दोस्तों आप सभी को ये तो पता होगा कि पानी के अंदर जीरो कैलरी होती है इसके बावजुद भी ये हमारी बोड़ी को डीटोक्स करता है ये हमारी स्किन को साफ करता है, डाइजेस्टिन को ठीक रखता है, ब्रेन अच्छे से काम करता है, आखों की रोशनी बढ़ाता है मतलब कहूं तो दोस्तों ये हमारी ओवर ओल हेल्थ के लिए बहुत ही जरूरी है आप लोगों को पता है, हम हूं मंस, बिना खाय ग्यारा से बारा दिन तक ही जिन्दा रह सकते हैं लेकिन वही पर अगर हम बिना पानी पी रहते हैं, तो हम जादे जादे तीन से च्यार दिन तक ही जिन्दा रह सकते हैं इतना इंकोर्टेंट होता है पानी दोस्तो टोईलेट करने से पसीने से पेशाब से और सास लेने की प्रोसेस में हमारी बोड़ी से दो लीटर पानी खर्श हो जाता है तो दोस्तो इसका मतलब यह है कि हमें दो लीटर पानी तो कम से कम चाहिए ही हमारी बोड़ी के लिए दोस्तों हम लोगों को दिन पर में कितना पानी पीना चाहिए ये depend करता है हम कहां रहते हैं, क्या करते हैं, और क्या खाते हैं, इन सब पर ये depend करता है लेकिन आप सबकी knowledge के लिए बता दूँ कि एक normal इंसान को कम से कम धाई से तीन लीटर पानी एक दिन के अंदर पीना चाहिए अगर गर्मियों का time है तो जाइड सी बात है पसीना भी ज़्यादा आएगा तो हमें पानी की need भी ज़्यादा होगी तो दोस्तो इसका जवाब ये है कि अगर पानी हो या कुछ भी चीज हो अगर हम उसकी limit पार करते हैं तो वो हमें नुक्सान जरूर देगी दोस्तो जब हम ज़्यादा पानी पीते हैं तो हमारी kidney का काम बढ़ जाता है और खून में sodium के कम होने के chances बढ़ जाते हैं लेकिन दोस्तो गभराये मत ऐसा बहुत ही कम chances में होता है विकोज अक्सर लोग इतना भी पानी नहीं पी पाते जितनी उनकी limit है और दोस्तो ऐसा तब ही होता है जब कोई इंसान 5 लीटर से उपर पानी पीता है तो अब बात करते हैं एक बार में कितना पानी पीना चाहिए और कैसे पीना चाहिए दोस्तो हम में से बहुत से लोग मानते हैं कि पानी को कभी भी और कैसे भी पिया जा सकता है लेकिन दोस्तो हम आप लोगों को बता दूँगी अलग अलग तरीके से पानी पीने से अलग अलग तरीके से बोडी में इफेक्ट देखने को मिल सकते हैं इसलिए पानी को बैठ कर और धीरे-धीरे यानि सिप करके पीना चाहिए ऐसा करने से जो हमारे मूँ के अंदर लार होती है वो पानी में अच्छे से घूल जाती है जो की alkaline होती है जो पेट में जाने के बाद acid को सांथ कर देती है जिसके कारण दोस्तो हमारा जो digestion है वो improve होने लगता है अगर हम खड़े और पानी पीते हैं तो यह हमारी body के अंदर तेजी से जाता है जिसके कारण kidney पर लोड पड़ता है और जिसके कारण kidney उसे अच्छे से filter नहीं कर पाती है और अगर आप रितिक रोशंगी तरफ पानी पीते हो, तो पानी के साथ साथ जो इन्वार्मेंट में गैसीज होती हैं, वे हमारी बोड़ी के अंदर चली जाती हैं पानी के थुरू, जिसके कारण हमें आगे चल कर जोइंट स्पेन हो सकता है, तो हमेशा पानी बैठ कर पीना और फिर उससे काम लेती है, जिसके कारण हमारी बोड़ी की बहुत जादा एनरजी वेस्ट हो जाती है, और जिसके कारण हमारा डाइजेशन दीरे-दीरे खराब होने लगता है, इसलिए हमेशा हलका गरम या नॉर्मल पानी पीना चाहिए, जिससे हमारा डाइजेशन भी बैटर होता है, दोस्तो ऐसे पानी को हमारी बोड़ी अच्छे से अब्जोर्ब कर लेती है, और जिससे खाना भी अच्छे से डाइजेस्ट होता है, और हमारा पेट भी अच्छे से साफ हो जाता है, दोस्तो अब जानते हैं पानी कब पीना चाहिए और कब नहीं, दोस्तो निस पिए भी को हमेशाा खाना खाने से एक घंटे पहले और खाना खने के दिखत अजिश्च के नहीं होड़ा हमें या पानि की धिरल बाते हैं दोस्तो अब बात करते हैं क्या सोते टाइम भी पानी पीना चाहिए दोस्तो जैसे पानी दिन के टाइम फाइदे मन होता है उसी तरह रात के टाइम अगर हम पानी पीते हैं तो यह हमें नुपसान भी पहुचा सकता है विकोस हम जब सोने की तयारी करते हैं और पाने पीते हैं उस टाइम हमारी बोड़ी एक्टिव नहीं रहती और बिना फाइदा पॉचाए हमारी किड़नी के अंदर फिल्टर होने के लिए पोचज जाता है जो हमारी किड़नी के लिए बिलकुल भी अच्छा नहीं है और जिसके काण हमें रात को बार-बार उरीन के लिए जियाना पड़ता है और जिसके काण हमारी नींद भी खराब हो जाती है तो दोस्तो दिन के टाइम में ही अपने पानी की कमी को दूर करने की कोशिस करें ताकि हमें इसके benefits मिल्स के एक बार पानी पीने के बाद 40-1 गंटे बाद ही पानी पीए विगोज हमारी kidney की एक बार में 250 ml पानी को filter करने की ही capacity होती है और हां दोस्तो salad, fruit और juice पीने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए विगोज जब हम तुरंत बाद पानी पीते हैं तो यहीं सब को पेट के अंदर हाड़ कर देता है दोस्तो अगर आप fruit, juice, salad से विगरा लेते हो तो इनके अंदर naturally ही पानी होता है तो इसके उपर पानी पीने की जूरती नहीं होती है और कभी भी गरम चीज के उपर जैसे दूज, चाए, कोफी, इनके उपर पानी नहीं पीना चाहिए विकोज इसके कारण आपको गरम सर्थ भी हो सकती है और यह आपके दातों को भी खराब कर देता है अब बात करते हैं इसे कब पीना चाहिए तो दोस्तों हमारी सुबह की शुरुवात दो गिलास पानी से करनी चाहिए ताकि आपका पेट भी अच्छे से साफ हो सके और फिर आप हर गंटे गिलास पानी पी सकते हो और हाँ दोस्तों खाना खाने के एक गंटे पहले या खाना खाना के एक गंटे बाद पानी पीना चाहिए और हाँ रात को खाना खाने के दो गंटे बाद पानी की जंगत दूद पीना चाहिए ताकि आपको नीद भी अच्छी तरह से आसके बिकोज दोस्तों दूद के अंदर कैसीन प्रोटीन होता है जो सोते टाइम आपकी बोड़ी के अंदर रिलीज होता रहता है और आपको सुबह उठने के बाद एनर्जेटिक बनाए रखता है सो दोस्तों ये थी एक छोटी सी वीडियो आई होप आप सभी को पसंद आई होगी सो वीडियो को लाइक और शेयर जरू करना और कमेंट में जरू बताना कि आप अपने सुबह की शुरुवात कैसे करते हो सो तब तक के लिए अपना ध्यान रखें और मोटिवेट रहें मिलते हैं लिव वीडियो में झाल